दोस्तों, बिजली का बिल जमा करने के वैसे तो बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सारी एप्लीकेशन हैं, वेबसाइट हैं, ठीक है, ऑनलाइन काफ़ी सारी ट्रिक्स हैं। लेकिन काफ़ी दिनों से ये परेशानी आ रही है कि इस एप्लीकेशन में बिल जमा नहीं हो रहा या हमारा जो बिल है वो फैच नहीं हो रहा, अ, समझ में नहीं आ रहा हमें क्या करना है। तो मैं आपको बिल्कुल नया और सिंपल तरीका बताने वाला हूँ। वैसे तो ये तरीका पहले भी था लेकिन पिछले कुछ महीनों में बंद कर रखा था, लेकिन वापस से 2023 के अंदर अपडेटिंग के बाद यानी कि इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की तरफ से जो अपडेट आया उसके बाद आप यहाँ से बिजली का बिल अपना जमा कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को गूगल पे सर्च करना है U P P C L online, ठीक है। इसके बाद आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपके सामने ये वाला ऑप्शन आएगा U P P C L online, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जैसे मेरा उत्तर प्रदेश का है, अगर आपका कहीं का भी है तो आप उस हिसाब से यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। तो Uttar Pradesh power corporation limited pay bill online, तो मेरे को यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद आप यू पी पी सी एल के इस ऑफिशियल पेज पर आ जाएंगे। पेज पर आने के बाद नीचे देखिए सर्च बिल डिटेल्स बाय, तो डिस्कॉम नेम आपको सिलेक्ट पे क्लिक करना है। अब आपके सामने यहाँ पे चार ऑप्शन आएंगे, जैसे मेरा पहले वाला है पश्चिम पश्चिमांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड, ठीक है। तो मैं इस वाले पे क्लिक कर देता हूँ, आपका जो भी आप वही सिलेक्ट करिएगा। इसके बाद यहाँ पे अकाउंट नंबर का ऑप्शन आ गया। अगर आपके पास बिल है और उस पर अकाउंट नंबर मेंशन है आपके सामने तो ठीक है, नहीं तो आप रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से भी यहाँ पे फैच कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अकाउंट नंबर फिल कर देता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पे जोड़ना है नाइन प्लस फोर यानी कि थर्टीन, तो मैं थर्टीन यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। अकाउंट नंबर और थर्टीन लिखने के बाद मेरे को नीचे व्यू का ऑप्शन आ रहा है, तो व्यू पे क्लिक कर देना है। व्यू पे क्लिक करने के बाद देखिए अकाउंट नंबर के नीचे जिसके नाम से कनेक्शन है उनका नाम लिखा हुआ जाएगा, ड्यू डेट और बिल अमाउंट कितना है, ठीक है ना। तो जो हमारा ड्यू डेट है उससे पहले जो हमें बिल जमा करना है वो है नाइन सेवेंटी एट। अगर ड्यू डेट निकल जाती है तो दस रुपये एक्स्ट्रा लगते हैं, तो नाइन डबल एट, ठीक है। लेकिन फिलहाल अगर मैं पहले ही अपना बिल जमा कर देता हूँ तो नाइन सेवेंटी एट मेरे को यहाँ पे बिल पे करना है। अगर आपको पूरा बिल देखना है तो यहाँ पे देखिए व्यू बिल का ऑप्शन आ रहा है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर पर एक ओ टी पी भेजा जाएगा, जहाँ पे आप ओपन करके उसे बिल को पूरा चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल मेरे को बिल जमा करना है। तो नीचे देखिए तीन ऑप्शन आ रहे हैं, पेमेंट टाइप, या तो आप पूरा पेमेंट अभी जमा करना चाहते हैं, या फिर सेकंड नंबर पे ऑप्शन आ रहा है पार्ट पेमेंट, यानी आप डिवाइड करना चाहते हैं पेमेंट को, या फिर एक्स्ट्रा जमा करना चाहते हैं तो एडवांस पेमेंट। तो जितना मेरा बिल है मेरे को उतना ही जमा करना है, तो मैं पेमेंट टाइप पे यहाँ पे ड्यू बिल पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा पेमेंट मोड का, यानी कि क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फिर मोबाइल वॉलेट या फिर नेट बैंकिंग या फिर I T Z cash, ठीक है। तो मेरे को क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फिर वॉलेट से यहाँ पे बिल जमा करना है, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे आ जाइए। अब यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन आ रहा है, तो मेरे को सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ वेरिफिकेशन मांग रहा है, जैसे अकाउंट नंबर, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर, ये तीनों आपके करेक्ट होने चाहिए। इसके बाद सबमिट का ऑप्शन आ जाएगा, सबमिट कर दीजिए। इसके बाद पेमेंट के लिए क्या करना है, पावर्ड बाय बिल डेस्क, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, इसके थ्रू आपकी पेमेंट होगी। इसके बाद नोट लिखा हुआ है, केयरफुली आप इसे रीड कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आ जाइए, सबमिट का ऑप्शन आ जाएगा, सबमिट कर दीजिए।
इसके बाद आपके सामने पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। अब मेरे को यहाँ पे अपना क्रेडिट कार्ड का नंबर डालना है। इसके बाद सी we expiry date और कार्ड होल्डर नेम और मेक पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब देखिए जितना आपका अमाउंट था nine seventy eight, convenience fees कुछ नहीं लग रही और जीएसटी भी आपकी कुछ नहीं लग रही, जीरो जीरो। ठीक है, तो नीचे आ जाइए। अब यहाँ पे प्रोसीड विद पेमेंट का ऑप्शन आ गया, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब आपके क्रेडिट कार्ड पे जो फ़ोन नंबर रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी भेजा गया है। ओटीपी फिल करने के बाद आपको सबमिट कर देना है और फिर आपका यहाँ पे पेमेंट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो क्रेडिट कार्ड के थ्रू आप डायरेक्ट यहाँ से अपना जो बिल है वो जमा कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको वॉलेट वाला ऑप्शन भी एक बार दिखा देता हूँ। तो बैक आना है आपको। अब यहाँ पे आपके चार ऑप्शन आ जाएंगे। क्रेडिट कार्ड मैंने पहले ऐड करके दिखा दिया। आप सबसे नीचे देखिए वॉलेट कैश कार्ड का ऑप्शन आ रहा है, तो मैं वॉलेट पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद वॉलेट का ऑप्शन आ गया, मेक पेमेंट पे क्लिक कर देना है आपको। इसके बाद यहाँ पे फ़ोन पे का ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, तो फ़ोन पे में आपको मेक पेमेंट पे क्लिक करना है। सेम प्रोसेस है, आप पे कुछ भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगेगा। ठीक है, प्रोसीड विद पेमेंट पे क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएंगे, पे विद यूपीआई, यानी कि अगर आप अपनी यूपीआई आईडी के थ्रू पेमेंट करना चाहते हैं या फिर अपने मोबाइल नंबर के थ्रू पेमेंट करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। करने के बाद ओटीपी फिल कर दिया मैंने, अब वेरीफाई एंड लॉगिन पे क्लिक कर दीजिए। ठीक है, फिर अपना जो आपका फ़ोन पे का जो पिन है आप उसे फिल करके यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। और प्लस इसके अंदर भी आपको क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड का भी ऑप्शन मिल जाता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप अपना कार्ड ऐड कर सकते हैं और सारी डिटेल फिल करने के बाद आप यहाँ पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो बिल्कुल इसी तरीके से आपको अपना बिजली का बिल जमा करना है और जो भी पुराने तरीके थे वो शायद इन फ्यूचर रेडी हो जाएंगे, यानी कि चलने लग जाएंगे। फ़िलहाल वो नहीं चल रहे हैं। तो मैंने यहाँ से बिल जमा करा है, आप भी इस तरीके से यहाँ पे बिल जमा कर सकते हैं। ठीक है, तरीका मैंने बता दिया, आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फिर फ़ोन पे के थ्रू यहाँ पे बिल जमा कर सकते हैं। फ़ोन पे में क्रेडिट कार्ड का भी ऑप्शन है और यूपीआई का भी ऑप्शन है और फ़ोन नंबर का भी ऑप्शन है। और अगर आप डायरेक्ट क्रेडिट कार्ड से जमा करना चाहते हैं तो यहाँ से भी जमा कर सकते हैं। आपका कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगेगा, कोई जीएसटी नहीं लगेगी, कोई कन्वेंशन फीस नहीं लगेगी आपकी। मेक श्योर आप लोगों को डिटेल में समझ में आ गया होगा कि आपको अपने बिजली का बिल कैसे जमा करना है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में। तो guys thanks for watching this video and subscribe this channel.